नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Aman Kumar, आप लोगों का Trust IAS में स्वागत है। आज का पहला क्वेश्चन है प्रोजेक्ट चीता के रिगार्डिंग। आपको बताना है कि कौन सी एजेंसी रिस्पॉन्सिबल है प्रोजेक्ट चीता के लिए। ऑप्शन है National Cheetah Conservation Authority, National Tiger Conservation Authority, Wildlife Conservation Authority या नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। आंसर आप सभी लोग जानते हैं, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी ही रिस्पॉन्सिबल है प्रोजेक्ट चीता के लिए। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को बनाया गया था Wildlife प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंतर्गत। तो दोस्तों कोई अलग से नेशनल चीता कंजर्वेशन अथॉरिटी नहीं बनाई गई है। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के जो चेयरमैन हैं वो बाय डिफॉल्ट होते हैं minister for environment, forest and climate change. थोड़ा सा प्रोजेक्ट चीता के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों प्रोजेक्ट चीता के अंदर अभी तक 20 चीतास को लाया जा चुका है इंडिया के अंदर। इनमें से 12 चीता लाए गए थे साउथ अफ्रीका से और 8 चीता लाए गए थे नामीबिया से। इन 20 चीता में से 2 चीता भगवान को प्यारे हो गए हैं। इनमें एक मेल था, एक फीमेल है। और जो रीज़न रहे वो हेल्थ रीज़न थे, किसी कोई ऐसी कोई रीज़न नहीं था जिसकी ट्रांसलोकेशन से कोई रिलेशन हो। चीता को जो ट्रांसलोकेट किया जा रहा है from the African countries to India, इसको किया जा रहा है कूनो नेशनल पार्क में। दोस्तों इंडिया में भी चीता पाए जाते थे। लास्ट टाइम 1947 में साल Forest इन छत्तीसगढ़ स्टेट, यहाँ पे चीता को पाया गया था, बट आफ्टर that चीता कभी रिपोर्ट नहीं हुआ। इसीलिए 1952 में इंडिया के अंदर चीता को एक्सटिंक्ट घोषित कर दिया गया। अब जो एक्शन प्लान है चीता के इंट्रोडक्शन का इंडिया में, उसके हिसाब से 10 से लेके 12 चीता हर साल लाए जाएंगे इंडिया के अंदर टिल नेक्स्ट 5 इयर्स तक। अगले 5 साल तक 10 से 12 चीता इंडिया में लाए जाएंगे। इसे धीरे-धीरे करके जो चीता है उसकी पॉपुलेशन को बढ़ाया जाएगा इंडिया के अंदर भी। Now friends, the next question is related to the platform called Saksham. आपको बताना है जो नया प्लेटफॉर्म बनाया गया है सक्षम का, ये किसके लिए बनाया गया है? ऑप्शंस हैं defence forces, medical education, tourism and culture या माइक्रो फाइनेंस। देखिए दोस्तों, Saksham stands for stimulating advanced knowledge for sustainable health management. अब इसी फुल फॉर्म से आप मतलब निकाल सकते हैं कि इसका लेना देना कुछ ना कुछ मेडिकल एजुकेशन से है। सक्षम को डिजाइन किया है National Institute of Health and Family Welfare ने। इसको यूज करके जितने भी हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उनको ट्रेन किया जा सकता है। सो ओवर द पीरियड ये ऑनलाइन ट्रेनिंग का एक प्लेटफॉर्म बनेगा जिससे लार्ज स्केल पे हेल्थ प्रोफेशनल्स को ट्रेन किया जा सकता है इन द मेडिकल साइंस। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताना है कि कौन सी स्कीम जन सुरक्षा स्कीम्स का पार्ट नहीं है। जन सुरक्षा स्कीम्स 3 स्कीम्स का एक सेट था जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर स्टार्ट किया गया था। ऑप्शंस आपके सामने हैं, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, अटल पेंशन योजना या प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना।
सही आंसर है डी, प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना जन सुरक्षा स्कीम्स का पार्ट नहीं है। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना एक तरीके की लाइफ इंश्योरेंस की स्कीम है। इसमें जो सब्सक्राइबर होते हैं, जो भी इसका बेनिफिशियरी इसका पार्ट बनना चाहते हैं, वो 18 से 50 साल की उम्र के बीच के होने चाहिए और उनका एक वैलिड बैंक अकाउंट होना चाहिए। नेक्स्ट स्कीम है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। ये एक तरीके की एक्सीडेंटल इंश्योरेंस स्कीम है। यहाँ जो बेनिफिशरीज होते हैं उनको 18 से 70 साल के बीच का होना है और एक बैंक अकाउंट होना चाहिए उनके पास। फाइनली अटल पेंशन योजना ओल्ड एज पेंशन स्कीम है। ये सभी भारतीयों के लिए है, पर स्पेसिफिकली जो फोकस किया गया है वो किया है जो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के लोग हैं। यहाँ एज 18 से 40 साल तक के बीच की है। आज के लिए इतना ही दोस्तों। मेरा नाम है Aman Kumar. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अगर आप हमारे सब्सक्राइबर नहीं हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you very much. May God bless you all.